Hello friends, welcome back to my channel Kanahaji with Khwaish. आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये ग्रीन एंड वाइट कलर की ड्रेस बनाएंगे। ये बनाने में काफ़ी इजी है। ये हमने नेट के फैब्रिक से बनाई है और इसमें हमने वाइट कलर की ये लेस का यूज़ किया है। साथ में देखिए ये हमने प्यारी सी कैप बनाई है। ये बनाने में काफ़ी इजी है, बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। ये चार नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए बनाई है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लीजिए। वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये प्यारी सी ड्रेस बनाएंगे जो कि लाइट ग्रीन कलर की है। कि हमने फैब्रिक को कट करके ले लिया है, जिसकी चौड़ाई हमने चार इंच रखी है और लंबाई हमने साठ इंच रखी है। देखिए अब हमें इसे ऐसे फोल्ड करके लेना है, बिल्कुल ऐसे फोल्ड करके लेना है हमें। देखिए ऐसे यहाँ से हमें एक ऐसे फोल्ड देना है। फोल्ड देने के बाद दोनों साइड से फोल्ड देना है। फिर हमें एक एक सिलाई यहाँ दे देनी है। तो चलिए सिलाई दे देते हैं। देखिए हमने इसमें पूरे में यहाँ सिलाई दे दी है और दोनों साइड से हमने यहाँ फोल्ड दे दिया है। अब हमें इसके अंदर प्लेट्स डालनी है। देखिए प्लेट्स हमें ऐसे डालनी है, बिल्कुल पास पास में रखते जाना है और हमें प्लेट्स ऐसे डालते जाना है। ये देखिए बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल पास पास में, और एक एक सिलाई हमें यहाँ दे देनी है। तो चलिए प्लेट्स डाल लेते हैं। ये देखिए हमने प्लेट्स डाल ली है। अब हमें दूसरा फैब्रिक लेना है। ये देखिए ये हमने सेकंड फैब्रिक लिया है जो कि वाइट कलर में है और कॉटन का फैब्रिक लिया है हमने। इसकी चौड़ाई हमने दो इंच रखी, लंबाई हमने पचास इंच रखी है, दस इंच उससे हमने कम ही रखी है। हमें इसको दोनों साइड से ऐसे फोल्ड देना है। देखिए बिल्कुल ऐसे फोल्ड देने के बाद हमें यहाँ फैब्रिक को ऐसे करना है। देखिए बिल्कुल ऐसे ऊपर की साइड हमें फोल्ड देना है और हमें लेस लेनी है। कॉटन के वाइट कलर में लेस ली है हमने। देखिए लेस को हमें यहाँ बिल्कुल ऐसे लगाना है। देखिए हाफ हाफ इंच हमारी लेस दिखनी चाहिए और पूरे में हमें इसे ऐसे लगा लेना है, बिल्कुल ऐसे। देखिए फैब्रिक को, नीचे वाले फैब्रिक को ऐसे फोल्ड देना है और यहाँ हमने लेस को लगा लेना है। चलिए लगा लेते हैं और साइड से, दोनों साइड से फोल्ड भी दे देते हैं। ये देखिए हमने यहाँ दोनों साइड्स में फोल्ड दे दिया है और लेस को हमने यहाँ लगा लिया है। अब हमें इसके अंदर भी प्लेट्स डालनी है। हमें फैब्रिक को ऐसे करना है और बिल्कुल ऐसे प्लेट्स डालते जाना है। देखिए बिल्कुल ऐसे। तो चलिए प्लेट्स को डाल लेते हैं। देखिए हमने प्लेट्स डाल ली है और देखिए ये भी हमने इसमें भी प्लेट्स डाल ली थी। देखिए प्लेट्स डालने के बाद हमारा, देखिए हमारी प्लेट्स छः इंच में आई है।
इसकी भी प्लेट्स हमने छः इंच में ही डाली है। अब हमें देखिए यहाँ इसे ऐसे रखना है और बिल्कुल हमें यहाँ ऐसे दोनों को एक साथ करते हुए सिलाई दे देनी है। देखिए बिल्कुल ऐसे। तो चलिए सिलाई दे देते हैं। ये देखिए हमने दोनों को जॉइन कर लिया है एक दूसरे के साथ। साथ अब हमें नेफा रेडी करना है। देखिए नेफा रेडी करने के लिए हमने हम पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई हमने एक इंच रखी है। देखिए इसे हमें यहाँ आगे से ऐसे फोल्ड देना है और हमें यहाँ ऐसे पूरे में लगा लेना है और इस साइड से भी हमें ऐसे फोल्ड देना है और पूरी पट्टी को इसके साथ अटैच कर लेना है। ये देखिए हमने पट्टी को अटैच कर लिया है। अब हमें पट्टी को देखिए ऐसे फोल्ड देंगे। देखिए ये डोरी ली है हमने, डोरी को हमें यहाँ ऐसे रखना है। देखिए पट्टी को हमें एक फोल्ड देना है, फिर हमें पट्टी को सेकंड फोल्ड देना है और डोरी को हमें अंदर डाल देना है। देखिए बिल्कुल ऐसे, और एक एक सिलाई हमें यहाँ लगा देनी है पूरे में। देखिए हमें ऐसे पट्टी को फोल्ड देना है। तो चलिए फोल्ड दे देते हैं। ये देखिए हमने पट्टी को फोल्ड दे दिया है और डोरी भी हमने डाल ली है। अब हमें टॉप रेडी करना है। ये देखिए हमने लेस ली है, लेस की लंबाई हमने ढाई इंच रखी है और फैब्रिक की लंबाई भी हमने ढाई इंच रखी है। चौड़ाई हमने दो इंच ली है। देखिए अब हमें क्या करना है, यहाँ से हमें फैब्रिक को ऐसे फोल्ड देना है, यहाँ से भी हमें बिल्कुल ऐसे फोल्ड देना है और इसे हमें यहाँ ऐसे रखते हुए बिल्कुल ऐसे इसके सिलाई दे देनी है। तो चलिए सिलाई दे देते हैं। ये देखिए हमने लेस के नीचे अस्तर को फैब्रिक को अटैच कर लिया है। हमें नेट वाला फैब्रिक लेना है। देखिए जिसकी चौड़ाई हमने ढाई इंच रखी है और लंबाई हमने बीस इंच रखी है। देखिए अब हमें इसे बिल्कुल ऐसे फोल्ड देना है। ऐसे फोल्ड देने के बाद हमें इसे दोनों साइड से ऐसे फोल्ड देना है। फोल्ड देने के बाद हमें इसके अंदर ऐसे प्लेट्स डालनी है। देखिए ऐसे करते जाना है और हमें प्लेट्स डालते जाना है। देखिए तो चलिए प्लेट्स डाल लेते हैं। देखिए हमने प्लेट्स डाल ली है। अब हमें हमारा टॉप लेना है और हमें यहाँ बिल्कुल ऐसे मिडल में यहाँ ऐसे अटैच कर देना है। तो चलिए इसे यहाँ अटैच कर लेते हैं। देखिए हमने इन दोनों को अटैच कर लिया है। अब हमें देखिए यहाँ के लिए नेफा रेडी करना है। देखिए नेफा रेडी करने के लिए हमने ये पट्टी ली है जिसे हमें यहाँ ऐसे फोल्ड देना है कि बिल्कुल ऐसे, और हमें यहाँ ऐसे पूरे में लगा लेना है और यहाँ से भी हमें बिल्कुल ऐसे फोल्ड देना है। हमने पट्टी को अटैच कर लेते हैं। ये देखिए हमने पट्टी को अटैच कर लिया है। देखिए अब हम इसे ऐसे करेंगे।
ये हमने डोरी ली है। देखिए डोरी को हमें यहाँ बिल्कुल ऐसे रखना है और एक फोल्ड हमें ऐसे देना है। देखिए हमें बिल्कुल यहाँ ज़्यादा स्पेस नहीं छोड़ना है। देखिए बिल्कुल पतली पतली सी ऐसे रखनी है हमें। तो चलिए यहाँ फोल्ड दे देते हैं पट्टी को। देखिए हमने पट्टी को फोल्ड दे दिया है, डोरी को डाल लिया है। अब हमें हमारी स्कर्ट लेनी है और हमें स्कर्ट के साथ टॉप को यहाँ बिल्कुल ऐसे अटैच कर देना है। देखिए बिल्कुल ऐसे। तो चलिए टॉप को स्कर्ट के साथ अटैच कर लेते हैं। ये देखिए स्कर्ट के साथ हमने टॉप को अटैच कर लिया है। अब हम ड्रेस के लिए कैप रेडी करेंगे।
रेडी करने के लिए हमने लेस के अंदर से ही सर्कल को कट कर लिया है। ये सर्कल हमने हमारी कान्हा जी के सर के अकॉर्डिंग ही लिया है। और हमने देखिए अब लेस ली है, लेस के बीच में से हमें टू पार्ट्स कर लेने हैं। तो चलिए कर लेते हैं। ये देखिए हमने लेस के टू पार्ट्स कर लिए हैं। अब हमें इन दोनों को यहाँ से ऐसे अटैच कर लेना है और ये हमारी एक लंबी सी पट्टी बन जाएगी। और इसके अंदर हमें देखिए बिल्कुल ऐसे प्लेट्स डालनी है। तो चलिए अब हम इसके अंदर प्लेट्स डाल लेते हैं। ये देखिए हमने इसके अंदर प्लेट्स डाल ली है। अब हमें लेस लेनी है। देखिए इस लेस के भी हमने टू पीस कर लेने हैं। देखिए लेस का हमने एक पीस ले लिया है। अब हमें देखिए जो ये हमने चुनटें डालनी है ये लेना है हमें, और यहाँ हमें बिल्कुल ऐसे रखे हमें इन दोनों को एक दूसरे के साथ अटैच कर लेना है। तो चलिए अटैच कर लेते हैं कि हमने चुनटों को और पट्टी को एक दूसरे के साथ अटैच कर लिया है। देखिए अब हम इसे ऐसे करेंगे। देखिए पट्टी की लंबाई हमने पाँच इंच रखी है। और देखिए अब हमें ये जो अब हमने राउंड शेप में कट किया उसे लेंगे, उसे हम ऐसे यहाँ उल्टा रखेंगे। और देखिए यहाँ हमें ऐसे सिलाई देते जाना है और ऐसे हमें फोल्ड, देखिए ऐसे हमें घुमाते हुए इसमें ऐसे पूरे में इसे पट्टी को यहाँ ऐसे अटैच कर लेना है। देखिए ये हमारी पट्टी बिल्कुल ऐसे लग जाएगी राउंड शेप में। और फिर राउंड शेप में लगने के बाद हमें यहाँ सिलाई ऐसे दे देनी है। तो चलिए सिलाई दे देते हैं। देखिए हमारी कैप बनके रेडी हो गई है। देखिए कितनी प्यारी सी हमारी कैप बनी है। देखिए अब हमें एक ऐसी पट्टी लेनी है जिसकी लंबाई हमने छः इंच रखी है और हाफ इंच इसे हमने चौड़ाई में लिया है। देखिए अब हमें इसे ऐसे फोल्ड करना है। देखिए बिल्कुल ऐसे।
ऐसे फोल्ड करते जाना है। देखिए बिल्कुल ऐसे। देखिए एक इंच में हमने इसे फोल्ड कर लिया है। देखिए अब हमें ऐसे पतली सी पट्टी लेनी है और इसे हमें यहाँ बिल्कुल मिडल में ऐसे रखना है। और देखिए ऐसे खींचते हुए हमें यहाँ ऐसे इसे बांध देना है बिल्कुल मिडल में। तो देखिए बिल्कुल ऐसे ये हमारा एक बो टाइप का बनके रेडी हो जाएगा। तो चलिए अब हम इसे यहाँ टाइट से बांध लेते हैं। देखिए हमने इसे बांध लिया है और जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हम कट कर देंगे। कितना क्यूट सा बनके रेडी हुआ है। अब हमें देखिए वाइट कलर का ऐसा एक मोती लेंगे। मोती को फैब्रिक ग्लू की हेल्प से यहाँ पेस्ट कर लेंगे। देखिए हमने इसमें मोती को पेस्ट कर लिया है। अब हम कैप लेंगे और कैप के यहाँ साइड में हमें इसे पेस्ट कर लेना है। ये देखिए हमारी कैप बनके बिल्कुल रेडी हो गई है। देखिए कितनी प्यारी लग रही है हमारी कैप। देखिए हमारी ड्रेस एंड कैप बनके बिल्कुल रेडी हो गई है।